दोस्तों यह तो आप गोल गोल बंडल देख रहे हैं इसमें साइलेज है यह किस चीज का बनाया जाता है इसको अपने पसु को खिलाने के क्या-क्या फायदे है और साथ में यह तूड़ी भी बनाते हैं न्यूट्री मिल की बहुत पहले मने एक वीडियो इनकी बनाई थी बह आप देखरें फार्मिंग गुरुजी यूट्यूब चैनल और मैं हूँ आपका दोस्तुर्जीत सिंग सर नमस्कार नोश्कार सर राम राम जी सस्रेगाल जी सबसे पहले ताप हमारे दर्सकों को प्लीज एक चोटा सा इंट्रोडेक्शन दे दिजिए उसके बाद इस साइ प्राइवेट लिमिटेड हैं हमारा ब्रैंड है न्यूट्री मिल ऑजिए हम भारत वर्ष में जो पहली साइलेज की बेल बनाई हुआ हमारी कम्परी ने बनाई 2015 में हमने अपनी पहली बेल बनाई थी और आज हम करीबन 25,000 किसानों को साइलेज सप्लाई करते हैं सर नई लोगों के लिए पूछना चाहता हूं सबसे बेसिक सा सवाल की साइलेज क्या है यह क्या होता है यह बताओ एक बार प्लीज साइलेज सर हम लोग जो बनाते हैं सा मक्या का साइलेज रखा हुआ है आप देखेंगे इसको इसको मक्य का अबकर करके हुआ है एक right stage पे उसको harvester से हम लोग harvest कर लेते हैं और उसके अंदर आप देखेंगे मक्की के दाने अंदर ही होते हैं जो की दूधिया दाने होते हैं जो की पशु अराम से पचा सकता है यह दूधिया दाने की जो right stage होती है इसमें हम लोग मक्के को harvest कर लेते हैं और फिर हम इसका silage बनाते हैं इसमें इनॉकुलेंट मिला करके सर ये पशों के लिए बहुत लाबदाएगा सर तो सर दूसरा सवाल है कि साइलेज खिलाने के पशों को क्या-क्या फाइदे वो बताईए डिटेल से बताईए प्लीज आजे इसके सर पांच में फाइदे हैं सर सबसे पहली बात त होता है सर चौथा ये किफायती संस्ता है और पांचवा इस से फारं के उपर लेबर की समस्या का भी निवारण होता है तो ये पांच में फाइदे ऐसर साइलेज के ये फाइदे आपने बता दी समसे लास्ट में बात बोली की लेबर की समझ्षा का निवारण होता सब्सेर वह कैसे होता है जो कि यह आद्वी है क्योंकि पैक्ड फॉर्म में आता है यह बिल्कुल पैक्ड चारा है इसको सिर्फ खोला और पशू को डाल दिया काटने का जंजट नहीं दाना मिलाने का जंजट नहीं बिल्कुल पैक्ट चारे को खोला यह जो आप यहां गाट देख रहे हैं इस गाट को हम लोगों ने काटा सीधा खोल करके और पशू को ठान में डाल दिया पशू इसको बहुत ही खाता है सर तो सर गाय के पैस के लिए समान रहता है कि अलग अलग रहता है और इसको पशू वैसे पुराणी वीडियो का मेरा अनुबवर मैंने खुद भी इसको खिला लेकिन आप से दुबारा जानना चाहूँगा नए लोगों के लिए पशू खाने में इसको चाहूं से खाता है या दिक्कत करता है वो थोड़ा बताओ सर पशू के लिए सर यह मैं अगर देशी बासा में बोलूं अपनी अर्यानवी बासा में तो पशू के लिए पनीर आइटम है सर अच्छा पशू की सहत बहतर हो जाती है दूद बढ़ जाता है और बेरी के अंदर है यहां पर भी है यह 100 किलो की पैकिंग है सर अच्छा उसके बाद 400 किलो की पैकिंग में आता है 500 किलो की पैकिंग में आता है सर वा जिवार और अब हमें एक 300 किलो की पैकिंग के आसपास पर और काम कर रहे हैं तो सरी आप यह कहां बनाते हैं आपका यह कह सकते हैं कि सेल्स टीम है सर उसके उपर किसान फोन कर सकता है हम नंबर आपको प्रोवाइड करवा देंगे पूरे ऑल अवर इंडिया कश्मीर से कन्या कुमारी तक हमारी डिस्पैच होती है कश्मीर से कन्या कुमारी गुजरात से आसाम और नौर्थ इस्ट सब जगह पर हम लोग सर इसक एक बार अपने पूरा के कहा संपरक किया जाए वो बताइए प्लीज एक बार नंबर सर हमारा है 90415-09696 और भी एक दो नंबर हैं जो मैं आपको दे दूंगा आप विवरन में लगा दीजेगा ठीक ठीक है इस परकार आप न्यूट्री मिल साइलेज मंगाना चाहते अपन मैंने इनका प्लांट वीजिट किया था वहाँ पर वो वीडियो भी आपको मिल जाएगी तो यह वीडियो आपको कैसी लगी कोमेंट करके जरूर बताएगा और जो बाइबन पहली बार इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली वीडियो आप तक कोस्ता रहे सर जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद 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 हराम रब धन्यवाद